सो SCIENCE MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। BSC NURSING GNM और एएनएम वालों के लिए एक साथ यहाँ पर गुड न्यूज़ जारी हो चुकी है। तीनों के लिए यहाँ पर गुड अपडेट आ चुका है। तो चलिए नोटिफिकेशन में आपको दिखा देता हूँ और बहुत ही शानदार वैकेंसी आपके लिए रहने वाली है। सो ये लीजिए, ये आ गया विज्ञापन वैकेंसी को लेकर और फॉर्म आपके स्टार्ट हो चुके हैं। फॉर्म आप भर सकते हो। यहाँ पे BSC NURSING वाले भी भरेंगे फॉर्म और जीएनएम वाले भी भरेंगे और एएनएम वाले भी फॉर्म भरेंगे। और आज से ही, अभी से ही फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि आपका यही कहना था सर तीनों के लिए वैकेंसी लाओ, आप बता दिया करो मेरे को कमेंट करके, ठीक है, जहाँ की भी आपको वैकेंसी चाहिए, जैसे भी आपको चाहिए। अब यहाँ पर देखो, एक तो है आपका यहाँ पर स्टाफ नर्स का पद, ये रहा, ये देखो आप अच्छे से देखो, फोर नंबर पे स्टाफ नर्स का पद, जहाँ पर कैटेगरी वाइज आप देख सकते हो अलग अलग कैटेगरी की अलग अलग पद यहाँ पे रहने वाले हैं। और BSC NURSING और जीएनएम वाले फॉर्म भरेंगे, साफ साफ लिखा हुआ है यहाँ पे। और एज लिमिट वही आपका 18 से बयालीस रखा गया है, ठीक। अब एएनएम की वैकेंसी भी देखो आप, ये यहाँ पे देखो बहुत ज़्यादा वैकेंसी है मेडिकल फील्ड की। दसवें नंबर पे आपके एएनएम नर्सिंग की वैकेंसी ये रही। और यहाँ पर भी आप देख सकते हो ट्वेंटी थ्री है पोस्ट टोटल, और कैटेगरी वाइज भी देख सकते हो एएनएम वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट वही अठारह से बयालीस रखा गया है, ठीक है। और इसके अलावा आप देख सकते हो काफ़ी सारी वैकेंसीज है। अब यहाँ पर बात आती है कि फॉर्म किस प्रकार से अप्लाई करना है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये वाला जो फॉर्म है ये आपको फिलअप करना होगा, यही इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, यानी कि ये फॉर्म आपको ऑफलाइन तरीके से भरना है। यहाँ पर पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको लगाना है, इधर आपका नाम, पता, address, father's name, gender, Aadhaar, ये सब बेसिक डिटेल आपको भरनी है। अब यहाँ पर देखो ये आपको फिलअप करना होगा, पिन कोड यहाँ पे भरना होगा। अब बात आती है कि सर यहाँ पर कौन-कौन फॉर्म भर सकता है और ये कौन से एड्रेस पे हमको भेजना है, तो वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। जैसा कि यहाँ पर नोटिफिकेशन में मेंशन है कि स्टाफ नर्स पद के लिए और एएनएम के लिए यहाँ पे बीएस नर्सिंग जीएनएम वाले अप्लाई तो करेंगे, लेकिन आपका रजिस्ट्रेशन हरियाणा नर्स से हो रखा हो, ठीक है, हरियाणा, क्योंकि ये वैकेंसी हरियाणा स्टेट की रहने वाली है। अब आप बोलेंगे सर हमारे राज्य में कब आएगी, तो आप कमेंट करके बताओगे तभी तो हमको पता लगेगा ना कि आप कौन से स्टेट से हो, क्योंकि बहुत सारों ने पहले मेरे को बताया था कि आप हरियाणा के वैकेंसी लेके आओ, तो हम हरियाणा के वैकेंसी यहाँ पे लेके आ गए। अब जब आप कमेंट करोगे कि सर हमको राजस्थान की चाहिए, यूपी की चाहिए, बिहार की चाहिए, तभी हमको पता लगेगा और तभी आपके लिए वैकेंसी हम ले आ, यहाँ पर आ पाएंगे, ठीक है। अब देखो एज लिमिट यहाँ पर आपको बता दिया, और एएनएम की बात करें तो एएनएम का भी वही है सेम क्राइटेरिया कि आपका रजिस्ट्रेशन हरियाणा नर्स का होना चाहिए। चाहो तो आप चेंज करवा सकते हो, है ना, क्योंकि अगर आपका आईएनसी से है या फिर आपके स्टेट का है तो आप चेंज भी करवा सकते हो, फिर अप्लाई कर सकते हो अदर स्टेट वाले।
राइट। अब चलो इसका विस्तृत वितरण आपको दिखा देता हूँ कि ये फॉर्म जो है ये भर के, ये भर के आपको सेंड कहाँ पर करना है, वो एड्रेस थोड़ा ध्यान में आपको रखना है। सो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये एड्रेस आपका रहने वाला है, ये वाला office of civil surgeon Sonipat one three one three zero four. इस पर आपको भेजना होगा फॉर्म भर के स्पीड पोस्ट के माध्यम से। और फॉर्म का जो फीस है टू हंड्रेड रुपीज़ आपका रहने वाला है, दो सौ रुपये आपका रहने वाला है। सो शानदार वैकेंसी है। स्टाफ नर्स की यहाँ पर पच्चीस है और B S nursing G N M वाले भरेंगे, ए एन एम की तेईस है जहाँ पर ए एन एम वाले भरेंगे। तो आप अप्लाई कर देना, मैं आपको फॉर्म टेलीग्राम पर सेंड कर रहा हूँ, टेलीग्राम का लिंक नीचे दे रखा है, वहाँ पर फॉर्म आपको मिल जाएगा। और जहाँ की वैकेंसी आपको चाहिए कमेंट करके मेरे को बता देना।